नमस्कार पुर्वांचल के कई हिश्चों में आज तेज बारिस हो रही है बस्ती अमबेटकर नगर के अलामा तमाम जनपदों में आज जमा जम बारिस हो रही है कल से ही बारिस हो रही है बारिस होने से किसानों के जो चेहरे हैं उसे मुस्तान आ गई है धान की जो पसल है उस उसे काफी नुक्सान होना बता जा रहा है ये तस्वीरे हम दुबुलिया विकास खंड के अंतरगत हरिपाल खुर की दिखा रहे हैं जहां पर आप देख सकते हैं कि तेज बारिस हो रही है और इस बारिस होने के चलते धान की जो है फसल वह लालाने लगी है वहीं गन्य की ज पर गिरने से उनका काफी नुक्सान होना बता जा रहा है ये तस्वीरे हम गाउं से लेकर हाजिर हैं हम आपको अपने यूट्यूब चैनल के मादन से दिखा रहे हैं कि बारिस गामिर इलाके में किस कार से हो रही है और इस बारिस से कहां पर फायदा हुआ कहां पर नुक् पर रहुनक्स देखने को मिल रही है तो ये तस्वीरे आप गाउं की देख पा रहे हैं आप देख सकते हैं कि गाउं में आज जब दस बरसात हो रही है या बस्ती जिले के बिभिन इलाकों की बरसात है आपको बता दें कि आज बारिस होने के चलते जिला जिकारी बस्ती न और आज जब दस वारिस हो रही है इस वारिस होने के चलते बिद्दूत की ब्योस्ता पूरी तरीके से चोपट हो गई है लोगों को कलते बिद्दूत की सप्लाई नहीं मिल पाई है तो इन तश्वीरों के माध्यम से आप गाउं की खबरे को देख सकते हैं और आप देख सकत हाल क्या है और फिरहाल माजहा इलाके के लिए यहां बारिस मुसीबत बन गई है जहां पर बार आई हुई थी और बार के जो छेत्र हैं वहां बारिस होने के चलते लोगों के जो पस हुआ हैं उनके लिए जो चारे की वेवस्ता है उसके लिए काफी पसान होना पड़ा है फि कहीं पर प्रगिरनी की भी सुचनायें आई हुई हैं कई अस्ठानों पर कई गाउं के मारगों पर पानी भरा हुआ नेजर आ रहा है तो इन तस्वीरों को लेके हम आपके बीच में हाजिर है अपने YouTube के माद्धम से YouTube चैनल के मादल से हम आपको दिखा रहे हैं कि आपके छेत में हमारे इलाके में गाओं के इलाके में बारिस का क्या हाल है इस बारिस से किशे फाइदा हुआ है किशे नुक्सान हुआ है तो सबस्यादा फाइदा जो हमारे हैं किशान उनके लिए होना बताए जा रहा है तो इन इन खबरों को लेके आप देख सकते हैं तो आज के लिए बस यहीं तक नमस्कार मिलते हैं फिर किसी दूसरी न्यूज के साथ दूसरी इलाके की न्यूज के साथ आज के लिए बस यहीं तक नमस्कार धन्वाल